हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? अगला चैप्टर क्या चल रहा है हमारा sir? Capital gain. Capital gain के अंदर अगेन बोलूंगा बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में थ्योरी पूछा ही पूछा जाएगा। इसकी पीडीएफ चाहिए, डिस्क्रिप्शन मैंने डाल दिया है, वहां से आप पीडीएफ भी ले सकते हैं और साथ के साथ आप इसको पूरी तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। अगेन कहूंगा कि बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले बोला गया सर कैपिटल एसेट्स कौन से होते हैं, तो कैपिटल एसेट्स वो एसेट्स होते हैं जिसके बेचने के बाद हमारा कैपिटल गेन लगेगा, उसे कैपिटल एसेट्स बोलेंगे। तो उसमें कहा गया sir any kind of property is capital assets. Capital assets की बात करें दो कैटेगरी में बांट दिया, एक हो सकता है हमारा पर्सनल होगा, एक हो सकता है बिजनेस में। बिजनेस के अंदर चाहे मूवेबल हो चाहे इमूवेबल, सभी कैपिटल एसेट्स है। लेकिन पर्सनल के अंदर बात करें तो इमूवेबल प्रॉपर्टी को कैपिटल एसेट्स में रखा गया, लेकिन मूवेबल में भी कुछ पार्ट को कैपिटल एसेट्स में रखा गया है। मूवेबल के अंदर सिर्फ पर्सनल अफेक्ट्स जो है उसको छोड़ दिया गया, बाकी को रखा गया। बाकी को जैसे रखा गया जैसे कि गोल्ड, बुलियंस, आपके पेंटिंग, ड्राइंग, स्कल्पचर या आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन, ये सारे क्या रखे गए आपके कैपिटल एसेट्स के पार्ट में। कुछ कैपिटल एसेट्स के पार्ट में नहीं है। क्या सर? एग्रीकल्चर इनकम कौन सा है? रूरल वाला, अर्बन वाला है, रूरल वाला नहीं है। गोल्ड बॉन्ड, जो भी गोल्ड बॉन्ड गवर्नमेंट ने इशू किए हुए हैं वो कैपिटल एसेट्स का हमारा पार्ट नहीं है। तो इस तरीके से हमारे समझ जाते हैं कि हमें कैपिटल एसेट्स किस किस को कहना है। सेक्शन 214 हमें बताया गया है। इसके रिलेटेड हमने चार्ट भी करा है, टेनेंसी राइट वगैरह, स्टेज, कैरेज, परमिट, लूमार्स, ये सारे के सारे हमारे इंटेंजिबल एसेट्स की बात करते हैं। अब स्टॉक इन ट्रेड, अगर स्टॉक इन ट्रेड की बात करें तो ऐसा कोई जैसे प्रॉपर्टी है, मैं प्रॉपर्टी डीलर हूं, तो उसे कैपिटल एसेट्स नहीं माना गया। तो कैपिटल एसेट्स सभी है, लेकिन कौन कौन से नहीं है उसको जानना जरूरी है। तो अगर कोई स्टॉक इन ट्रेड है, जैसे कि मेरा काम गोल्ड, गोल्ड कैपिटल एसेट्स होता है और मैं सुनार हूं, तो मेरे लिए कैपिटल एसेट्स नहीं होगा क्योंकि वो चला गया stock in trade. Personal effects जो कि मैंने बताया था, पहनने वाले कपड़े जैसे मेरा वॉच हो गया, मोबाइल फोन हो गया, मेरे पर्सनली है, तो ये कैपिटल एसेट्स का पार्ट नहीं माना जाएगा। एग्रीकल्चर लैंड जो कि कहां पे है हमारा, आपका रूरल में है। इसके बाद आपके कुछ बॉन्ड्स है, जैसे कि आपका 6.8% बॉन्ड्स, गोल्ड बॉन्ड्स है, आपका स्पेशल बिहेवियर बॉन्ड्स है जो कि दे रखा है गवर्नमेंट ने, वो सारा भी सर कैपिटल एसेट्स नहीं माना जाएगा। तो ये बात थी हमारी कैपिटल एसेट्स की। तो फिर से देखते हैं फटाफट से, कैपिटल एसेट्स में ना दो चीजें देखना है सर, क्या कहना है, या तो पर्सनल हो सकता है या फिर हो सकता है हमारा बिजनेस का। अगर हम पर्सनल की बात करें तो पर्सनल हमारा कौन सा होगा, जो कि हमारा मूवेबल है, उसमें से सात पार्ट, कौन कौन सा सर? गोल्ड, बुलियंस, आपका ज्वेलरी जिसे बोल लो आप, और इसके बाद आपका स्कल्पचर, पेंटिंग, ड्राइंग, ये सारी चीजें हमारे कैपिटल एसेट्स है। और इमूवेबल तो लैंड एंड बिल्डिंग तो पक्का है ही है सर कैपिटल एसेट। बिजनेस में तो सभी कैपिटल एसेट्स है, चाहे मोबाइल हो चाहे लैपटॉप है, सभी कैपिटल एसेट्स का पार्ट माना जाएगा। एक्सप्लेन द फॉलोइंग, आपको यहाँ पे अगले पॉइंट पे चलते हैं सर।
एक्सप्लेन करना है, क्या करना है? All type of capital assets, सभी तरीके के कैपिटल एसेट्स को एक्सप्लेन करना है। तो कैपिटल एसेट बेसिकली दो ही टाइप के होते हैं, या तो लॉन्ग टाइम होंगे या तो शॉर्ट टर्म होगा। लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म की डिफाइन कैसे करते हैं? इसको बांटा गया मंथ में, कितने महीने में सर? बारह, चौबीस और छत्तीस। बारह महीने में जितने भी शेयर्स हैं आपके लिस्टेड शेयर्स हैं वो बारह महीने के अंदर आ जाएंगे, बॉन्ड बारह महीने के अंदर आ जाएंगे। इसके साथ साथ आपके बारह महीने में क्या आ जाएंगे, जो कि mutual fund, unit of mutual fund, ये भी बारह महीने के अंदर आ जाएंगे। यानी बारह महीने से अगर ऊपर हुए तो लॉन्ग टर्म, बारह महीने से कम हुए तो शॉर्ट टर्म। चौबीस महीने में क्या आ जाएगा? Unlisted equity share, preference share आ जाएगा सर, लैंड और बिल्डिंग आ जाएगा। चौबीस महीने से ऊपर हुआ तो लॉन्ग टर्म, चौबीस महीने से कम हुआ तो शॉर्ट टर्म। इसके अलावा जितने भी है फर्नीचर, मशीनरी, ज्वेलरी वगैरह ये सब चला जाएगा, थर्टी सिक्स मंथ के अंदर चला जाएगा। वेरी वेरी सिंपल सी बात है ये सर। ये सारी चीजें मैंने डिस्कस आपसे कर लिया है। बाकी जीरो कूपन बॉन्ड वगैरह ये बारह महीने में आ जाएगा हमारा, और कुछ चौबीस महीने में है, वो चीजें भी मैंने डिस्कस कर लिया है। अब बात कर लेते हैं सर थर्ड पार्ट, इंपॉर्टेंट है, जितने भी कर रहे हैं ना सारे इंपॉर्टेंट थ्योरी है, ऐसा नहीं कि पूरा पूरा चैप्टर करवा रहा हूं मैं। Distinguish between the short term capital gain and long term capital gain. Sir short term capital gain और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के अंदर डिफरेंस क्या होगा? पहला, short term, any gain resulting from the transfer of short term capital gain, जो भी शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट से रिजल्ट में आएगा उसे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कहेंगे, जो लॉन्ग टर्म से आएगा उसे लॉन्ग टर्म कहेंगे। Calculation, sale consideration minus cost of acquisition without indexation. Short term में इंडेक्सेशन ना करना नहीं होता है, लॉन्ग टर्म में इंडेक्सेशन करना होता है, और यहाँ पे विद इंडेक्सेशन है। सर एग्जेम्पशन, यहाँ सिर्फ फिफ्टी फोर डी और बी अलाउड होता है सर, बाकी नहीं होता, बाकी इनमें सभी सेक्शन अलाउड हो जाते हैं। Set off, any loss short term capital assets allowed to be carry forward, set off subsequent year capital gain short term वाला शॉर्ट टर्म से ही होगा, लेकिन जो लॉन्ग टर्म वाला है वो सेटअप हमारा किसी से भी हो सकता है। आठ साल की इसकी लाइफ है जो कि यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। ये डिफरेंस है। आपको जो शिवदास, मैं अगेन कहूं, ये सारे नोट्स हार्ड कॉपी चाहिए तो शिवदास का टेन ईयर ले लीजिए, उसके अंदर ये सारे हार्ड कॉपी मैंने डाले हुए हैं, जो कि हार्डली आपके जो भी प्राइस सौ डेढ़ सौ रुपए का आता है। कॉन्टैक्ट नंबर आपको अवेलेबल हो जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं सारी चीजें डाल दूंगा। आगे बात करते हैं, Write short note cost of acquisition. Sir cost of acquisition क्या होता है सर? जितने का हमने एसेट्स को खरीदा उसका कॉस्ट खरीदने का। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में रजिस्ट्रेशन फीस भी हो जाता है, जितने भी खर्चे कमीशन वमीशन सब कुछ ऐड हो जाता है। हमारा किसका पार्ट माना जाता है सर? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का पार्ट माना जाता है। लेकिन कई बार कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन अलग अलग होता है, जो सेक्शन पचपन कहता है। आ, क्या कहता है sir? Cost of acquire before, इसके अंदर कुछ बातें हैं जो कि अगर पचपन में तो कहता है कि कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन किसका क्या लेना है, सीओए। जैसे अगर शेयर्स बोनस शेयर हुआ तो एक चार दो हजार एक से पहले वाले को हमें बोनस शेयर को जीरो लेना है, बाद वाले को हमें आ, पहले वाले का एक्चुअल कॉस्ट लेना है, बाद वाले को जीरो लेना है।
सेम टेनेंसी राइट गुडविल वगैरह जो भी है वो हमारा अगर सेल्फ जनरेटेड है तो जीरो लेना है, अगर हमने खरीदा है तो नॉर्मल कॉस्ट लेना है। राइट इशू के केस में अगर राइट इशू का जो है रिनाउंसर रिनाउंसी के लिए मैंने पूरा का पूरा एक वीडियो बनाया हुआ है, बड़े डिटेल में बनाया हुआ है, और इनफैक्ट बच्चों ने देख भी लिया होगा। सेक्शन 55 किसको कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मिलता है वो पूरा जाके एक्सप्लेन कर दीजिए, एक बार सुन के पूरा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो जाता है। इसमें कई बार प्रीवियस ऑनर का केस भी आता है। प्रीवियस ऑनर के केस के अंदर जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होता है हमेशा प्रीवियस ऑनर का माना जाता है, चाहे कैसे भी नए वाले ऑनर को ट्रांसफर हुआ उससे कोई लेना देना नहीं है। अगर गिफ्ट में मिलता है, विल में मिलता है, इस तरीके से। अगर एक चार दो हजार, एक चार दो हजार, एक चार दो हजार एक से पहले आपने कोई चीज भी खरीदा होगा तो वो क्या माना जाएगा सर? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन तो होगा, लेकिन उसका मार्केट वैल्यू लेंगे, फेयर मार्केट वैल्यू लेंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। तो सारी बातें करी हुई है यहाँ पे और ये सारी चीजें आपको समझ में आ जाएगा। सर एग्जेम्पशन की बात करते हैं, सेक्शन 54। सेक्शन 54 कहता है कोई भी घर खरीदिए और घर को बेच दीजिए। अगर घर को बेच के घर खरीदते हैं तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। रेजिडेंशियल हाउस होना चाहिए, या तो एक साल पहले खरीदा हो या दो साल बाद खरीदा हो, बनवाने के लिए तीन साल दिया गया है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा तभी आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। कितना एग्जेम्पशन मिलेगा? जितना नए का घर खरीदेंगे और capital gain whichever is lower. आपको ये बात कहता है कौन सर? ये सेक्शन हमारा, इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस कर लिया है। आगे बात करते हैं सर, यहाँ पे एक बात और लाइन कही गई है कि आपका जो मैक्सिमम दो करोड़ रुपए का होना चाहिए। क्या होना चाहिए सर? चौबीस महीने। और यहाँ पे दो करोड़ वाली बात लिखी, कहाँ लिखी, कहाँ लिखी, मैं अंडरलाइन कर देता हूं, कर देता हूं, नहीं लिखा हुआ है। कम से कम आपका सिर्फ एक, आपका मतलब कि दो घर खरीद सकते हैं और मैक्सिमम लिमिट दो करोड़ रुपए का है। अगर आपने घर नहीं खरीदा, टाइम लग रहा है, तो आपको डिपॉजिट कर देना है किसमें, 198 कैपिटल गेन डिपॉजिट स्कीम के अंदर। शायद अभी मुझे विजुलाइज नहीं हो, दिख नहीं रहा हो, लेकिन मैंने जो बताया वही आपको लिख के आना है। सेक्शन 50 कहता है कि forfeiture, okay, forfeiture of amount. तो एक अप्रैल 2014 से पहले अगर आपने फोरफीचर किया है तो वो हमारे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से माइनस हो जाएगा। एक अप्रैल 2014 के बाद अगर आपने कोई एडवांस मनी फोरफीचर किया है तो वो अदर सोर्स में टैक्सेबल हो जाएगा। सर फोरफीचर होता है क्या? जैसे हम किसी से एग्रीमेंट करते हैं प्रॉपर्टी बेचने खरीदने का, उसके बीच में जो भी हमारा टाइम लगता है बेचने खरीदने का, हमने एग्रीमेंट कर लिया, लेकिन बीच में हुआ क्या, हुआ ऐसा कि उस पार्टी ने पार्टी मुकर गया सामने पेमेंट करने से, तो वो पैसे हमने क्या क्या करेंगे, हम जब्त कर लेंगे, तो उसे बोलते हैं फोरफीचर कर लेना। Sir explain the provision 54B। 54B क्या कहता है? Agriculture land. Sir agriculture land क्या है? एग्रीकल्चर लैंड अगर आप बेचते हो अर्बन एरिया, रूरल एरिया वाला तो देखो है ही नहीं कैपिटल एसेट, अर्बन एरिया वाला बेचते हो तो उसके बदले आपको एग्रीकल्चर लैंड ही खरीदना है, तो आपको एग्जम्पशन मिलेगा। सर एग्रीकल्चर लैंड कहाँ पे होना चाहिए? आपकी इच्छा है, आप कहीं भी लीजिए, रूरल या अर्बन में, लेकिन उसके ऊपर याद रखिए कि आपके पेरेंट्स आपने या आपके दादा दादी ने कम से कम दो साल तक एग्रीकल्चर एक्टिविटी किया होगा तभी आपको एग्जम्पशन मिलेगा, अदरवाइज एग्जम्पशन नहीं मिलने वाला। इसके लिए अगेन आपको खरीदने के लिए तीन साल, दो साल दे दिया गया है आगे।
और बैक में वन ईयर दे रखा है यहाँ पे। चलिए सर अगला बात करते हैं, ये सारी बातें लिखी हुई है, मैं फटाफट बता रहा हूं, वही सारी बातें लिखी हुई है। अगला है डिस्कस द प्रोविजन 54F। 54F कहता है कोई भी घर बेचिए, कुछ भी बेचिए, और आपको खरीदना क्या है सर, एक एग्री आपको रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी, और आपके पास पहले एक ही घर होना चाहिए और एक और खरीदना है सर। आप जो हाउस प्रॉपर्टी खरीदेंगे वहां पे आपको डिडक्शन मिलेगा एज अ प्रोपोर्शनेट बेसिस पे। फिर से अगेन खरीदने के लिए दो साल, बनवाने के लिए तीन साल, या पहले एक साल वाली कंडीशन अप्लाई होने वाली है। इंपॉर्टेंट सेक्शन है सर यार सारा ये, ये प्रोपोर्शनेट बेसिस का फॉर्मूला अलग से दिखा दिया है। ये सारी बातें आपको पढ़ना है एक तरीके से। आगे 54 हमने डिस्कस कर लिया, 54 बी डिस्कस कर लिया, 54 डी। 54 डी कहता है कि अगर गवर्नमेंट आपका कंपलसरी एक्विजिशन कर लेता आपकी फैक्ट्री को, तो ऐसे सिचुएशन में कहीं भी आप फैक्ट्री लगाएंगे तो वहां पे आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा, आपको फैक्ट्री खरीदना है, लेकिन बशर्ते कंडीशन है दो साल तक आपको वहां पे फैक्ट्री का काम किया हुआ होना चाहिए। इसी कहता है सर आपको कोई भी एसेट्स बेचिए, एनी एसेट्स, एनी एसएससी, ये भी एनी एसएससी के लिए, ये भी एनी एसएससी के लिए, कोई भी एसएससी हो वहां पे लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स होगा, आपको उसका एग्जेम्पशन मिल जाएगा। मैक्सिमम 50 लाख रुपए का बॉन्ड खरीदिए, छह महीने के अंदर खरीदना है या बिफोर रिटर्न फाइल करने से पहले। तो ये सारे जितने भी सेक्शन है सर सारे इंपॉर्टेंट है थ्योरी के, और ये सारा डिटेल में मैंने कैपिटल गेन वाले चैप्टर के अंदर डिस्कस किया हुआ है, वहां से जाके आप पढ़ सकते हैं। सर ये पूरा का पूरा पार्ट हमारा खत्म हो जाता है कैपिटल गेन का।